Hello Friends, Welcome back to Spot Success आज के इस लेक्चर में हम त्यान वन वन के बारे में जानेंगे जो चाइना के एक मार्स मिसन है और मार्स से लिटेट हम अधर इंपोर्टेंट डेवलप्मेंट को भी देखेंगे चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं कॉंटेक्ट की बात करें तो चाइना ने अपने पहले मार्स एक्स्पोरेशन मिसन का नाम त्यानवन वन रखा आए त्यानवन वन एक एसेंट चाइनिस कोएम के नाम से ड्राइब किया गया है त्यानवन जिसकी लिटरन मीनिंग होती है चाइना की जो स्पेस एजनसी है चाइनिस नेटरल स्पेस एडमिस्टेशन उसने भोला है कि जितने भी चाइना के फ्यूचर प्लेनेटरी एक्स्पोरेशन मिसन होने वाले हैं उनका नाम फ्रेंट्स त्यानवन सीरीज के नाम पर ही रखा जाएगा चाइना ने प्लान किया है कि इस मिसन को जुलाई 2020 तक लॉंच कर दिया जाएगा और ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि नेक्स्ट येर के फ्रस्ट क्वाटर में यह लेंट करेगा मार्स के सर्फीस वाल त्यानवर मिसन की अगर हम बात करें ऐसा पहली बाद नहीं है फ्रेंट्स के चाइना ने प्रियाज किये हो मार्स पर कोई मिसन भीजने के लिए पहले 2012 में रस्टेश क्राफ्ट को यूज करकर चाइना ने एक इस्पेश मिसन को अनौउस किया था इन गोई वन लेकिन फ्रेंट्स रसियन स्पेश क्राफ्ट था डेट वस नौट एबल तू लीव दा अर्थ औरविट और वो फर्दर डिसेंटिग्रेट हो गया था पैसिफिक ओशन में in 2012 तो चाइना का जो अटेम्ट था वो फेल हो गया था त्यर्वन वन मिसन को लांज करने के लिए फ्रेंट्स लॉंग मार्च 5 रोकेट को यूज किया जा रहा है और इस रोकेट में 13 पेलोट्स को भीजा जाएगा 7 और वाइटर्स रहेंगे और 6 रोवर्स रहेंगे और इन की साहिता से फ्रेंट्स मार्च के प्लैनेट को एक्स्प्लूर किया जाएगा एक्स्प्लूर का मतलब फ्रेंट्स के मार्चियन सर्फेस पर वाटर, आइस और स्वयल करेक्टरिस्टिक को इन्वेस्टिकेट किया जाएगा इसके साथ ही साथ जो atmosphere reference उसको भी study किया जाएगा चाइना का जो है mission reference इसमें सबसे पहले ऐसा माना जा रहा है कि ground penetration radars को भीजा जाएगा और चाइना ऐसा करने वाला पहला country बन जाएगा इस ground penetration radar की साहता से मार्स की local geology को study किया जाएगा जैसे कि rock ice and dark distribution our friends previous mars landing के बारे में जान लेगे अभी हमने देखा था अगर चाइना अपने इस mission में successful हो जाता है तो वह third country बन जाएगा पूरे world में to achieve mars landing इससे पहले friend USSR in 1971 first country बन चुका था to carry out a mars landing और इस mission में mars 3 lander को भेजा गया था और fail होने से पहले friends इस lander ने 22nd का successfully data transmit किया था 1973 में friends USSR ने अपने second mission को भीजा था और successfully mars landing को अचीब किया था United State of America USA friends second country है पूरे world में to reach mars surface और अभी तक सबसे जादा record USA के पास ही है friends for the most number of mars landing 1976 से अब तक USA friends 8 successful mars landing conduct कर चुका है और latest जो mission रहा है USA का वो था insight lander आपने सुनाई होगा जिसको 2018 में launch किया था और 2019 में friends यह lander land कर चुका है USA ने ऐसा अनौंस किया है friends कि इस year वो एक और mars mission को launch करेगा जिसका नाम है परसीवरेस और इस mission का एमें friends के mars यहन सर्फेस से सेंपल्स को collect किया जाएगा और अर्थ सर्फेस पर उसको उन सेंपल्स को फिट से लाया जाएगा आप उन friends other agencies के mission को भी दीख लेते हैं जिनोंने mars के orbit में अपने सक्सेस्पुली spacecraft को प्लेस किया है European Space Agency और इंडिया के इस रो ने friends successfully mars के orbit में spacecraft को प्लेस किया है इंडिया का mars orbiter mission या मंगल यान जिस पर अभी एक movie भी बन जुकी है friend 2014 में September में successfully इस रो ने अपने spacecraft को मार्स के orbit में प्लेस कर दिया था और इस mission के लिए जो launch vehicle का यूज किया गया था उसका नाम था polar satellite launch vehicle और जिस rocket को यूज किया था उसका नाम था C25 तो यह important fact आपको याद रखना है इंडिया friends ऐसा करते ही first Asian country बन किया था जिसने successfully mars orbiter mission को launch किया था और पूरे world में friends इंडिया first ऐसा कंटी है जिसने पहले ही attempt में mars orbit में successfully अपने spacecraft को प्लेस किया है Moon के बाद friends, Mars एक ऐसा planet है अपने solar system में जिस पर सबसे अधा अभी mission बेजे गए हैं इसलिए हम regions को देख लेते हैं कि scientific community इतना ज़्यादा interest क्यों लेती है Mars के exploration में basic region friends यही हो सकता है कि despite के काफी सारी region है के earth से different है Mars लेकिन कुछ several earth-like features देखे गए हैं Mars के surface पर जैसे clouds, polarize, caps, canons, volcanoes and other seasonal weather patterns इसी वजए से curiosity है sciences में कि जैसे earth support करता है life को बैसे ही Mars भी support कर सकता है life अब हम friends Mars से related कुछ important developments को भी study कर लेते हैं सबसे पहले हम NASA के insight Mars lander के बारे में जान लेते हैं जिसको successfully land कर दिया है Mars के surface पर और इस lander का aim है to study the internal structure as well as the rotation of the Mars जिस site पर उसको land किया गया है उस site का नाम आपको याद ही रखना है मार्स के लेंडर को लेंड किया है Mars के surface पर आप image में Mars lander को भी देख सकते हैं और solar panels जो being like structure reference solar panels deploy किये गाए हैं इसके साथ ही साथ एक seismic instrument है context camera है HP3 instrument है और एक robotic army है insight is an acronym for interior exploration using seismic investigation geodesy and heat transport interior exploration using seismic investigation geodesy and heat transport इस mission के friends twin objective है सबसे पहले formation and evolution को देखा जागा कि terrestrial planet किस तरह से form हुए है और revolve हुए है और यह सब मार्स के interior structure को investigate करके पता लगाया जाएगा क्योंकि Mars भी plants एक terrestrial planet है next friend tectonic activity को determine किया जाएगा और साथी साथ जो meteorites के impact rate है उसको समझा जाएगा इस mission के अगर हम detail की बात करें friends तो Mars पर life का presence है या नहीं इसको study नहीं किया जाएगा इस mission के द्वारा और सिर्फ Mars के internal structure को study किया जाएगा यह हम देखी चुके थे context में और देखा जाएगा कि जो Mars का structure है वो किस तरह से layer है कौन-कौन से material प्रिजेंट है और किस तरह से Mars के inner surface से heat बाहर निकल दी है इस mission के significance के अगर हम बात करें तो NASA का यह first mission होने वाला है जो Mars के inner space के in-depth study करेगा duration है इस mission की 24 month और जिस rocket से inside को launch किया गया था friends उसी की साहता से पहली बार deep space में cubic satellite को भी launch किया गया है उनका नाम है Mars Q1 और Marko next important development friends Mars base से related है जिसको अभी Gooby desert में खुला गया है चाइना के दोरा और यह गंसू प्रोविंस में लाई करता है Gooby desert की location आप देख लीजे friends और दो mountain की location आपको याद रखना है एक अल्टाइ माउंटेंज और एक क्लियर्ट माउंटेंज जो एचसेंट लाई करते हैं Gooby desert की Mars base 1 friends एक Mars base simulator है जिसकी location Gooby desert में है और implementing agency sea space है objective है to create a simulated environment so as to explore teenagers on how life could be on Mars surface Gooby desert के अगर हम location की बात करें friends तो यह एक northern और North East China की region को cover करता है और मंगोलिया की सदन portion को cover करता है तो हमने इमेज में ही देखा था इसके formation की बात करें friends तो यह एक रेंस एटो desert है आपको याद रखना है क्योंकि यह है Tibetan plateau के बीच बाद में लाई करता है जिसकी वजाए से जो Indian Ocean region से जो winds रहती है friends उसको block कर लेता है Tibetan plateau और rain soda region में लाई करता है Gooby desert साइच की हम बात करें तो यह sixth largest desert है पूरे world में और Asia का second largest desert है climate की बात करें तो Gooby desert friends overall एक cold desert है तो इसकी formation को आपको याद रखना है यह rain soda desert है next important information friend hope mars mission से related है नीम की अगर हम बात करें तो hope mars mission को emirates mars mission की नाम से भी जाना जाता है hope की literal meaning arabic में होती है al-amal यह है क्यों friends यह United Arab Emirates का पहला space exploration mission होने वाला है जो mars में भीजा जाएगा और इसका aim होगा to study marsian atmosphere and mars climate timeline की अगर हम बात करें friends तो इसको 2014 में announce किया गया था और hope approved friends Japan के दोरह July 2020 में इसको launch किया जाएगा बहले ही यह friends UAE का mission है लेकिन जापान के दोरह इसको launch किया जा रहा है आपको याद रखना है और next year 2021 में यह friends mars reach करेगा इंडिया friends या India की जो space agency शुरू बहले काम कर रही है with UAE on its mars mission इसलिए यह important हो जाता है हमारे exam के लिए और यह fact आपको याद रखना है कि India is also working with UAE on its mars mission here the analysis this topic thank you thank you very much for listening